है हम फ्रेंट्स चयाज भी करेंद्धियों चण सबसे पहली बात मैं आप दोगर को इस वैरी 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 इंपोर्टेंट ही बहुत इंपोर्टेंड है निक उप्लास विम cri upon 2G, ठीक है, datum head plus pressure head, open channel flow के case में जो depth होती है, वोई pressure head के बराबर होती है, ठीक है, plus velocity head, ठीक है, तो specific energy जो होती है, specific energy is the energy taking channel bad as datum, channel के bed को, हमने जिसे कोई flow हो रहा है, तो channel के bed को हमने datum ले लिया, इसी को z ले लिया, तो यह क्या हो गया, मतलब हमारा z 0 हो गया, यही हमारी क्या है, specific energy है, ठीक है, तो यहाँ पर बहुत clearly लिखा हुआ है, कि y plus v square upon 2G, sum of pressure head and velocity head is specific energy, और it is the total energy taking channel bad as datum, ठीक, अब इसको more accurate करने के लिए, मतलब हम लोग क्या करते है, correction factor यूज़ करते हैं, जस अब इसके पहले हमने देखा है, correction factor, ठीक है, तो अगर आपको correction factor यूज़ करना है, तो यहाँ पर alpha v square upon 2G कर देंगे, for turbulent flow, alpha is equals to 1 होता है, uniform flow के लिए भी alpha की value क्या होती है, nearly equal to 1 होती है, तो वहाँ पर हम लोग generally, ठीक है, alpha नहीं भी लिखते हैं, इसके बाद बात करते हैं, specific energy curve, तो specific energy curve क्या represent करता है, समझते हैं इसको, e is equals to y plus v square upon 2G, यह formula हम एकदम याद रखना है, ठीक है, अब हम एक curve plot करेंगे, किसके बीच में, energy और depth of flow के बीच में, ठीक है, e के बीच में और y के बीच में, ठीक है, तो हमने यह graph बना दिया, this is e and this is y, ठीक, अब हम में यह formula पता है, e is equals to y plus v square upon 2G, as we already know, तो बात करते हैं कि जब e is equals to y होगा, तो यह graph की line कैसी होगी, यह ऐसी line होगी, ठीक है, e is equals to y के लिए curve की हमारे पास line आ गई, ठीक है, which is at 45 degree, ठीक है, अब हम इसमें e is equals to y, ठीक है, उसके लिए line आ गई, अब e is equals to y plus v square upon 2G की हम बात करें, तो अगर आप y में कुछ भी add करते हो, ठीक है, e is equals to y के लिए line आ गई हमारे पास, अब if you add anything in y, तो क्या होगा, जो भी जो भी कर्व होगा, वो इसके right side ही मिलेगा हमें, ठीक है, इसके just right side मिलेगे, कुछ भी आप इसमें add करोगे, तो वो इसके just right side ही आना है, तो e is equals to y के लिए line हो गई, e is equals to y plus v square upon 2G के लिए हम देखेंगे, तो adding v square upon 2G, we will get a parabolic curve, like this, ठीक है, हमें एक parabolic curve मिलेगा, ठीक, अब बात करते हैं, कि यहाँ पर जो यह जो e की value है है ना, तो एक line draw करें, ठीक है, किसी भी constant e value के लिए, suppose हम यहाँ पर e की value ले, यहाँ पर ले, यहाँ पर ले, यहाँ पर ले, तो यहाँ पर हमने e की value ले ली, और इसके लिए हमने एक line draw की, ठीक है, तो यह line draw की तो यह line इस कर को कहा कहा कट कर Hack देखो एक तो यहाँ पर Cut कर रही है और दूसरी यहां पर Cut कर रही है इसका मतलब कि एक ही e की value के लिए हमें श, कहम है य की दो values मिल रही है है na same value of energy we will get the two values of depth, एक ही energy की value के लिए हमें दो depth की values मिल रही है, देखो आप यहाँ पे, इसको समझ लो पहले, मतलब समझना जादा important है, तो यह graph है, हमने एक कोई भी energy की value मार्क की, और उस energy की value के लिए हमने इस curve में curve से cut किया, तो हमें इस curve में जब हम यहाँ डेफ की value देख रहा हैं, तो same value of energy के लिए हमें दो depth मिल रही है, एक मिल रही y1 और एक मिल रही y2, ठीक है? तो इसके अबारे हम बात करते हैं कि भाई, एक ही value, एक constant value of energy के लिए दो depth मिल रही है, एक है y1 और दूसरी है y2, तो यह y1 और y2 जो alternate depth ठीक है तो यहाँ पे हमें यहाँ पे specific energy का curve का concept समझ में आया और इसमें हमें alternate depth का concept समझ में आया अब बात करते हैं हम लोग की e is equals to y plus v square upon 2g के लिए ठीक है तो जब भी आपको e is equals to यहाँ पे आप देखो y plus v square upon 2g ठीक है तो जब भी y की value कम होगी ठीक है e तो constant है e की value तो हमने यहाँ पे constant value माल ली तो y की value अगर कम है जैसे यहाँ पे इस same curve में y की value क्या आ रही एक जगे कम आ रही एक जगे y की value ज़्यादा आ रही है एक जगे इतनी से आ रही एक जगे यह ज़्यादा value आ रही तो y की value जब कम है तो e की value constant कैसे रहेगी जब velocity ज़्यादा रहेगी और जब y की value ज़्यादा हो जाएगी तो e की value फिर भी constant है same a की value चीए तो यह कब रहेगी जब v की value कम होगी इसका मतलब जब e को हमें constant maintain रखना है तो उसको constant रखने के लिए जब y की value ज़्यादा होगी तो v की velocity कम हो जाएगी और जब y की value कम होगी यहाँ पर तो यहाँ पर velocity ज़्यादा हो जाएगी इसका मतलब है कि भाई जब हम इस curve को इस line को ऐसे कम करते जाएंगे तो दो depth मिल रही है देखते जाओ यहाँ पर भी दो depth मिल रही है और नीचे लाएगी value यहाँ पर भी यह दो depth मिल रही है एक point ऐसा आएगा यहाँ पर देखो यह यहाँ पर यह ना इसको थोड़ा erase करके इस point पर देखो यह minimum value of e के लिए हमें दो depth नीचे मिल रही है एक ही depth मिल रही है तो the depth corresponds to e minimum is called critical depth इस critical depth में हमें जो energy की value होगी वो e minimum होगी ठीक है और इसके corresponding जो y की depth होगी उसको हम बोलेंगे critical depth critical depth मतलब वो depth जहाँ पे हमें दो value of depth नहीं मिलेंगी एक ही depth की value मिलेंगी और इस depth की corresponding जो energy होगी minimum होगी क्योंकि इससे नीचे अगर हम लाएंगे करने line draw करेंगे तो हमें इस line के बीच में और ग्राफ के बीच में कोई भी intercept नहीं मिल रहा है तो एक बात हम ये समझ गए अब इसके बाद हम बात करते हैं जिसे कोई channel है suppose ये channel है दो depth है एक depth ये है दूसरी depth ये है ठीक इस particular depth की value के लिए y1 के लिए velocity की value क्या है बहुत जादा है ठीक है और जब y2 की value बढ़ रही है ठीक है तो velocity की value काफी काम है इसका मतलब यहाँ पे जब depth इतनी है ठीक है इस depth के लिए velocity क्या है काफी जादा है velocity जादा है depth काम है इस depth की हम बात करें तो इस depth में क्या है जब पानी यहाँ पर है इस depth में flow हो रहा है तो velocity काफी काम है और y के value depth के value काफी जादा है तो जब velocity काफी जादा होती है उस flow को हम लोग क्या बोलते है super critical flow क्या बोलते हैं super critical flow क्योंकि यह जो है यह वाली line critical को बता रही है ठीक है यह line critical depth को बता रही है तो इससे नीचे अगर flow हो रहा है तो यह कौन सा हो जाएगा super critical flow और इससे उपर अगर flow हो रहा है तो वो हो जाएगा sub critical flow ठीक है friends इसको दो से तीन बार देखो कि concept एकदम clear हो जाएगा hundred percent clear हो जाएगा दोस्तों ध्यान से समझने वाली चीज है एक बार अच्छे से समझ में आ गई तो फिर कोई doubt नहीं रहता है तो पहले एक बार अच्छे से इसको समझने की जरूरत है तो जिसमें flow की velocity बहुत जादा होती ह उसको हम लोग क्या बोलते हैं सब critical तो यह जो critical depth है यह इस graph को दो region में divide कर रही है ठीक है दो region में divide कर रही है नीचे वाला जो region हो जाएगा इसमें depth कम और velocity जादा है इसको बोलेंगा हम super critical region ठीक है और इसके उपर वाला जो region है जहाँ पर depth जादा है depth जादा और velocity कम उसको ह बार-बार डीटेल में समझोगे, बार-बार ड्रॉव करोगे, तो सारा concept एक दम बिलकुल crystal clear हो जाएगा, बाकि जितनी भी चीज़े इसमें समझने की थी मैंने आपको डीटेल में समझा दी है, ठीक है, तो this is all about specific energy and specific energy curve, ठीक है दोस्तों, ठीक्स पर वाचिंग, और alternate depth भी समझ ली हमने की alternate depth क्या होती है, the depth corresponding to the same value of specific energy, किसी एक ही value of specific energy के लिए जब डो depth possible होती है हमारे पास, तो उसको हम लोग alternate depth बोलते हैं ठीक है, और जब इस energy को कम करते जाते हैं, कम करते जाते हैं, करते जाते हैं, करते जाते हैं, तो हमें एक ही value मिलती है depth की, ठीक है, अगर एक ही value मिल रही है, minimum corresponding to minimum specific energy, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, critical depth बोलते हैं, ठीक है, तो सारे concept यहाँ पर हमने specific energy, specific energy curve, alternate depth, super critical region, sub critical region, super critical flow, sub critical flow, discuss कर लिया है, ठीक है,